गरियाबन से बड़ी खबर है भातिय जौनता पाटी ने वर्मी कंपोस्ट में मिलावट करने के आरोप लगा कर कलेक्ट्रेट का किया घहराओ स्वत की बड़ी खबर गरियाबन से आरिये भातिय जौनता पाटी ने वर्मी कंपोस्ट में मिलावट करने का आरोप लगा कर कलेक्ट्रेट का किया घहराओ किसान मूर्चा के अद्रिक्षु संतीप शर्मा, विधायक दमरुधर पुजारी, पूर्व विधायक एवं संसद्य सचिव, गुवर्धन माजी के साथ सैक्रो भाजपा कारेकर्ता उपस्तित थे शासन प्रशासन के विरुध जमकर्ण नारेबाजी कर, वर्मी कमपोस्ट में की गई घपला की जाच की मांग कर ग्यापन स्वापा गरियाबन से बड़ी खबर है, भातिय चौनता पार्टी ने वर्मी कमपोस्ट में मिलावट करने के आरोप लगा कर, कलेक्ट्रेट का किया घहराओ स्वाथ की बड़ी खबर गरियाबन से आरिये, भातिय चौनता पार्टी ने वर्मी कमपोस्ट में मिलावट करने का आरोप लगा कर, कलेक्ट्रेट का किया घहराओ किसान मूर्चा के अर्धिक्षु संदीप सर्मा, विधायक दमरुधर खुजारी, पूर्व विधायक एवं संसद्य सचिव, गुवर्धन माजी के साथ सैक्रो भाजपा कारेकर्टा पस्तित थे शासन प्रशासन के विरुध जमकर्ण नारेबाजी कर, वर्मी कमपोस्ट में की गई घपला की जाच की मांग कर ग्यापन स्वापाँ अर्मी कमपोस्ट बोर रहा है और मट्टी को बेच रहा है, किसानों को एक जनका को और किसानों को ठंगने वाला भूपेश सरकार एक अंगरे सरकार ठतियर में आम जनता से लेके किसान तक ठंगने वाला है पूरे प्रदेश में वर्मी कमपोस्ट के नाम से मिट्टी और धूल से भरी बोरियों को किसानों को टिकाया जा रहा है प्रतियर कर अनावस्यक 900 पर खाद लेने के लिए गरीब किसानों को मजबूर किया जा रहा है ये किसानों के साथ एक बहुत बड़ा न्याय है दूसरी वाइद पूरे प्रदेश में जिन किसानों को पीडित किसान है किसी-किसी मामले में उनको मौज़ा देने की जब बारी आती तो भूपेश बगेल जो है पीठ लिकाते हैं दूसरे प्रदेश में जा करके 50-50 लाग का मौज़ा देते हैं लेकिं 36 गड़ के किसानों की जब बारी आती है तो उनको 20,000 उपर दे करके उनको फुसलाने का काम करते हैं यह भूपेश बगेल की 36 गड़ के किसानों के साथ एक बहुत बड़ा जो है भेदभाव की नीती है और एक बुरे बुरी नीती सरकार की है और तीजरी बात यह है